जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with Dr.Arshi को सब्सक्राइब करके वहाँ पे लगी बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं, तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफ़र को शुरू करते हैं। रूसी नेता रमज़ान कादिरोव ने सैटरडे को कहा कि जंग में रूस की स्ट्रैटेजी में बदलाव की ज़रूरत है और रूस को अब सरहद वाले इलाकों में मार्शल लॉ लागू करने और ukraine पर कम असर वाले nuclear यानी परमाणु हथियारों के इस्तेमाल की ज़रूरत है। तो आपको बता दूं कि टैक्टिकल nuclear हथियार कम असरदार होते हैं और ये ट्रेडिशनल हथियारों के मुकाबले दस फीसदी ही असर डालते हैं। तो दोस्तों, हकीकत यह है कि इन दिनों रूस में भगदड़ मची हुई है। रूस से बाहर जाने वाली फ्लाइट्स में टिकट नहीं मिल रहे हैं। बदहवासी में लोग तीन से पाँच गुना किराया देकर भी किसी तरह से रूस से बाहर निकल जाना चाहते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक रूस के लोगों को जो जरिया मिल रहा है, मतलब जैसे कार, बस, ट्रेन, ट्रक, उनको पकड़कर वो रूस से भाग रहे हैं। बताया जा रहा है कि रूस की सरहद पर फॉर्मर सोवियत यूनियन के मुल्कों के पास कई किलोमीटर तक लंबा जाम लगा हुआ है। दरअसल ukraine जंग में शर्मनाक तरीके से पिछड़ने के बाद putin चाहते हैं कि उनके मुल्क के लोग रिजर्व फौज में शामिल हों, क्योंकि उन्हें जंग अभी और लड़नी है। लड़ना ही नहीं है बल्कि जीतना भी है, और इसके लिए उन्होंने फरमान भी जारी कर दिया है। लेकिन रूस की आवाम उनके फरमान को नहीं मानना चाहती है। रूस के लोग जंग नहीं, पीसफुल जिंदगी जीना चाहते हैं। कुछ ज़ॉम्बीज हमें दोज़ख में धकेलना चाहते हैं, ये कहते हुए रूस के लोग जंग के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं। आप लोग को बेहद ताज्जुब होगा ये जानकर कि पिछले दिनों रूस में सबसे ज्यादा सर्च किए जाने वाला सेंटेंस था कि अपना हाथ कैसे तोड़ें। दरअसल दोस्तों, वॉर जोन में जबरन भेजे जाने से बचने के लिए रूस के लोग खुद अपना हाथ और पैर तोड़ रहे हैं।
putin ने सोचा था कि वो तीन दिनों में ukraine को पीट पाट कर वापस लौट जाएगा। शुरुआती दौर में उन्हें कुछ कामयाबी भी मिली, लेकिन अब वो बुरी तरह फंस चुके हैं। कुछ जानकारों का मानना है कि ukraine की जंग putin के लिए वाटरलू की जंग साबित होने वाली है। तो दोस्तों, आपको बता दूं कि वाटरलू की जंग 18 जून 1815 में लड़ी गई थी और नेपोलियन की ये आखिरी जंग थी। इस जंग में एक तरफ फ्रांस था तो दूसरी तरफ ब्रिटेन, रूस, प्रशा, ऑस्ट्रिया, हंगरी की फौजें थीं। इस जंग में हारने के बाद नेपोलियन ने सरेंडर यानी आत्मसमर्पण कर दिया था। फ्रांस के किंग नेपोलियन बोनापार्ट की मौत को लेकर भी तरह-तरह की बातें कही जाती रही हैं, लेकिन ज़्यादातर हिस्टोरियंस ये मानते हैं कि उनकी मौत की वजह उनके पेट का कैंसर था। दरअसल वाटरलू की लड़ाई में हार जाने के बाद नेपोलियन को 1821 में सेंट हेलेना आइलैंड पर एग्जाइल यानी देश से निकाल दिया गया था, जहां 52 साल की उम्र में उनकी मौत हो गई थी। खैर, अब putin ukraine जंग का भार नहीं झेल पा रहे हैं। जानकारों का मानना है कि putin गैस के दम पर बहुत दिनों तक यूरोप को ब्लैकमेल नहीं कर पाएंगे। यूरोप प्लस अमेरिका इकोनॉमिकल तौर पर तकनीक के मामले में रूस से सैकड़ों गुना आगे हैं। इसीलिए अब putin फ्रस्ट्रेट होकर nuclear जंग की धमकी दे रहे हैं। लेकिन putin को यह भूलना नहीं चाहिए कि nuclear हथियार सिर्फ उनके पास ही नहीं है। वैसे कहा जा रहा है कि अपनी जिंदगी के आखिरी दौर में पहुंच चुके putin अंदर और बाहर दोनों मोर्चों पर जंग लड़ रहे हैं। सवाल यह है कि कब तक लड़ेंगे? तानाशाहों की जिंदगी कैसे खत्म हुई है, इतिहास इसका गवाह है। खैर, नेटो के जनरल सेक्रेटरी जेंस स्टोल्टेनबर्ग ने ukraine में nuclear हथियारों के इस्तेमाल पर रूस को संजीदा नतीजे भुगतने की वार्निंग दी है। उन्होंने संडे को कहा है कि nuclear हथियारों को लेकर करी जा रही बयानबाजी खतरनाक है और एक ये बड़ी लापरवाही है और किसी भी तरह के nuclear हथियारों का इस्तेमाल ukraine जंग के तरीके को बदल सकता है और nuclear जंग कभी ना तो लड़ी जानी चाहिए और ना ही जीती जा सकती है। ये मैसेज साफ तौर पर नेटो और उसके सहयोगी मुल्क रूस को देना चाहते हैं। तो दोस्तों, स्टोल्टेनबर्ग का ये बयान ऐसे वक्त पर आया है जब ukraine में अपनी फौज पर बढ़ते दबाव और कई इलाकों में हार के बाद रूस के प्रेसिडेंट व्लादिमीर putin ने nuclear हथियारों का इस्तेमाल करने का इशारा किया है। तो दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको एक अहम बात बता दूं कि वेस्टर्न कंट्रीज के नेता और सरकारें ये मानती हैं कि बीते फ्राइडे के बाद से ये खतरा और ज़्यादा बढ़ा है, जब putin ने ukraine के ईस्टर्न और सदर्न रीजन में चार इलाकों को ऑफिशियली तौर पर रूस का हिस्सा डिक्लेयर कर दिया है। वहीं दूसरी तरफ ukraine का दावा है कि उसकी सेनाओं ने ईस्ट में दोनेत्स्क सूबे के लाइमन इलाके पर फिर से कब्जा कर लिया है।
लाइमन को रेलवे हब के तौर पर जाना जाता है। लाइमन में रूसी फौज की हार के चलते रूस की मिलिट्री लीडरशिप की काफ़ी किरकिरी हो रही है। इसके बाद putin के कुछ करीबियों ने ukraine पर और मजबूत हमला करने की मांग शुरू कर दी है। कुछ कट्टर राष्ट्रवादी कम असर वाले nuclear हथियारों के इस्तेमाल की वकालत भी कर रहे हैं। वहीं नेटो के जनरल सेक्रेटरी स्टोल्टनबर्ग ने नेटो मुल्कों के इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले को लेकर भी रूस को वार्निंग दी है। उन्होंने इशारा किया है कि नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन लीक भी किसी साजिश के तहत हुई है। वहीं दूसरी तरफ रूस के फॉरेन मिनिस्ट्री ने कहा है कि अमेरिका और नेटो नॉर्ड स्ट्रीम वन और टू पाइपलाइन को तबाह करने का इरादा रखते हैं। रूस की फॉरेन मिनिस्ट्री की स्पोक्स पर्सन मारिया ज़ाखारोवा ने कहा है कि अमेरिकी फॉरेन मिनिस्टर एंटनी ब्लिंकन ने कनाडाई फॉरेन मिनिस्टर मेलानी जॉली के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो कुछ भी कहा है उससे उनका इरादा साफ दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों, आपको बता दूं कि टेलीग्राम पर मारिया ने कहा है कि ब्लिंकन बिना हिचक के कह रहे हैं कि अमेरिका और नेटो नॉर्ड स्ट्रीम वन और टू गैस पाइपलाइन को तबाह करने का इरादा रखते हैं। मारिया ने टेलीग्राम पर लिखा है कि ब्लिंकन ने कहा है कि पाइपलाइन से यूरोप में गैस नहीं जा रही है। नॉर्ड स्ट्रीम टू को यूरोप में गैस भेजने के लिए इजाज़त नहीं है। नॉर्ड स्ट्रीम वन को रूस ने एक हफ्ते पहले ही रोक दिया था। ब्लिंकन ने कहा है कि रूस एनर्जी यानी ऊर्जा ज़रूरतों को हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है, जबकि रूसी फॉरेन मिनिस्ट्री की स्पोक्स पर्सन का कहना है कि रूस ने कभी भी एनर्जी यानी ऊर्जा को हथियार के तौर पर इस्तेमाल नहीं किया है। अभी रूस और पहले सोवियत यूनियन यूरोप को गैस देते रहे हैं, इसमें कभी कोई रुकावट नहीं आई थी और पिछले 50 सालों से इस मुद्दे पर अमेरिका झूठ बोलता रहा है। वहीं नॉर्ड स्ट्रीम एजी कंपनी ने कहा है कि 26 सितंबर को पाइपलाइन को ज़्यादा नुकसान पहुंचाया गया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन के पास दो धमाके हुए थे। डेनिश न्यूज़ एजेंसी ने कहा है कि बड़ी क्वांटिटी में गैस समंदर में लीक हुई है और उसके आसपास के इलाकों में शिप की आवाजाही रोक दी गई है। तो आपको बता दूं कि नॉर्ड स्ट्रीम टू तकरीबन 1200 किलोमीटर लंबी gas pipeline project Baltic Sea से होकर वेस्टर्न रूस से नॉर्थ ईस्टर्न जर्मनी तक जाती है। इस प्रोजेक्ट के जरिए रूस से जर्मनी जाने वाली गैस की सप्लाई को दुगना करने का टारगेट रखा गया है और अभी मौजूदा वक्त में रूस से जर्मनी जाने वाली गैस नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन से होकर जाती है, जिसे 2012 में बनाया गया था।
अगर ये प्रोजेक्ट कामयाब हो जाएगा तो इस पाइपलाइन से जर्मनी को हर साल 55 अरब घन मीटर गैस की सप्लाई मिल सकेगी। इस प्रोजेक्ट की मालिक रूस की सरकारी गैस कंपनी गैज़प्रोम है, लेकिन अब सब कुछ बीच में लटक गया है और जर्मनी दूसरे ऑप्शंस की तलाश में है। वहीं दूसरी तरफ अगर ukraine जंग की बात करें तो लाइमन में जिस तरह रूस की सेना को पीछे हटना पड़ा है वो ukraine की हिम्मत और बहादुरी को दिखाता है। तो वहीं कुछ जानकार इसके लिए अमेरिका और नेटो के दूसरे मुल्कों की तरफ से दिए जा रहे हथियारों को भी वजह मानते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बता दूं कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन यानी नेटो दूसरे वर्ल्ड वॉर के बाद 1949 में बना था। इसे बनाने वाले अमेरिका, कनाडा और दूसरे वेस्टर्न कंट्रीज थे। इसे उन्होंने सोवियत यूनियन से सिक्योरिटी के लिए बनाया था। तब दुनिया दो खेमों में बटी हुई थी, एक सुपर पावर अमेरिका था और दूसरा सोवियत यूनियन। शुरुआत में नेटो के 12 मेंबर मुल्क थे। नेटो ने बनने के बाद ऐलान किया था कि नॉर्दर्न अमेरिका या यूरोप के किसी भी मुल्क पर अगर हमला होता है तो उसे ऑर्गेनाइजेशन में शामिल सभी मुल्कों को अपने ऊपर हमला मानना होगा। नेटो में शामिल हर मुल्क एक दूसरे की मदद करेगा। लेकिन दिसंबर 1991 में सोवियत यूनियन के डाउनफॉल के बाद कई चीजें बदल गईं। नेटो जिस मकसद से बना था उसकी एक और बड़ी वजह थी सोवियत यूनियन, जो कि बिखर चुका था। अमेरिका इकलौता सुपर पावर बचा था। सोवियत यूनियन के बिखरने के बाद रूस बना और रूस भी अब फाइनेंशियल तौर से टूट चुका है। खैर दोस्तों, आज के सियासी तमाशे में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज़। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहाँ पे लगी बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर करना हरगिज़ नहीं भूलें। आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में।